नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त आस्था राठौर और आप देख रहे हैं आपका स्पेशल और फेवरेट प्रोग्राम जिसका नाम है Cancer केयर। दोस्तों, पिछले कई एपिसोड्स में आपने जाना कि किस तरह Immunotherapy विभिन्न प्रकार के Cancer से लड़ने में मदद करता है। हमें आपके ढेर सारे खत मिले हैं, रिस्पॉन्सेज मिले हैं जिसमें आपने मांग रखी है कि आपको Gall Bladder Cancer और लीवर Cancer से रिलेटेड जानकारी भी प्रदान की जाए। सो, इससे संबंधित जानकारी देने के लिए आज हमारे बीच मौजूद है एक ऐसे जाने माने विशेषज्ञ जो Immunotherapy के माध्यम से Cancer केयर करते हैं। तो आइए स्वागत करते हैं Dr.Tarang Krishna का। Doctor साहब, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे प्रोग्राम में जिसका नाम है Cancer care.
Thank you, thank you.
Doctor साहब, आज मैं जानना चाहूँगी, ये स्पेशल मांग आई हमारे दर्शकों की तरफ से, वो देख रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं, समझने की कोशिश कर रहे हैं ये Immunotherapy जो ईजाद की गई है, आपके फादर ने ईजाद की है, तो इस क्यूरोसिटी से डेफिनेटली Gall Bladder Cancer और लिवर Cancer से शायद कुछ पेशेंट्स ग्रस्त हैं, तो एक उम्मीद की किरण उन्होंने देखी है आपके अंदर, वो जानना चाहते हैं कि इससे संबंधित कुछ जानकारी प्रदान कीजिए, Cancer कैसे हो जाता है, क्या होता है ये?
Gall Bladder Cancer और लिवर Cancer दो अलग अलग प्रकार के Cancer हैं। पहले मैं Gall Bladder Cancer के बारे में बताना चाहता हूँ। Gall Bladder Cancer जिसे हम पित्त की थैली का Cancer बोलते हैं, गॉल ब्लैडर मतलब पित्त की थैली, जहाँ पर पित्त जो बाइल होता है वो बाइल वहाँ पर बनता है और वहाँ पर स्टोर किया जाता है। जब भी खाना ऊपर से कोई भी आदमी खाना खाता है तो वो खाना जब नीचे की तरफ भोजन के आहार नली से होता हुआ जाता है तब पित्त उसको जाकर उस पर एक्शन करता है ताकि वो धीरे धीरे करके सॉफ्ट बने और उसके ऊपर अलग अलग तरीके के एंजाइम्स का एक्शन हो। जब इस पित्त की थैली में अलग अलग तरीके से सपोज किसी को पथरी हो गई, वो पथरी हील अप नहीं हुई और वो धीरे धीरे करके वहाँ पर उसकी जो वॉल है, जो उसके चारों तरफ की दीवारें हैं, उसको छीलना शुरू कर दिया, उसको इरोड करना शुरू कर दिया, तो वो आगे चल के Cancer में तब्दील हो जाता है, जिसे हम Gall Bladder Cancer भी कहते हैं। Gall Bladder Cancer का एक प्रमुख कारण ये भी है हमारी सीडेंट्री लाइफस्टाइल। लोग फैटी चीज़ खा रहे हैं, फैटी फैट से भरी हुई चीज़ें खाते हैं, जिसमें बाइल को वहाँ से एक्सक्रीट करने में बहुत प्रॉब्लम होती है, बाइल को उसको ज़्यादा काम करना पड़ता है वहाँ पर उसको सिक्रीट करने के लिए। तो जब एक्सेसिव बाइल फॉर्मेशन होनी शुरू हो जाती है और जो गॉल स्टोन्स बनने शुरू हो जाते हैं, जो पित्त की थैली में जो पथरी होती है वो पथरी उसको इरोड करना शुरू कर देती है, उसको स्क्रैप आउट करना शुरू कर देती है, तो वहाँ पर फिर Cancer डेवलप हो जाता है। लिवर Cancer के कई कारण हैं। लिवर Cancer हेपेटाइटिस जैसे आजकल बहुत चल रहा है, hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C. Hepatitis जो ठीक नहीं हो पाया किसी के अंदर, हेपेटाइटिस बी वायरस से हेपेटाइटिस बी वायरस से इन्फिल्ट्रेशन हुआ या हेपेटाइटिस ए वायरस से इन्फिल्ट्रेशन हुआ, वो आगे चल के हेपेटोसेलुलर कार्सिनोमा, जिसे हम लिवर Cancer भी बोलते हैं, उससे ग्रस्त हो जाते हैं। लिवर Cancer का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कारण है ड्रिंकिंग, शराब। अल्कोहल और शराब से सबसे ज़्यादा Cancer तादाद में लिवर Cancer होता है। Gall Bladder Cancer भी एक इसका प्रमुख कारण है। लिवर Cancer का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कारण ये भी है स्ट्रेस। स्ट्रेस या फिर जो बाद में फैटी लिवर होना शुरू हो जाता है, जिसमें आगे चल के सिरोसिस होनी शुरू हो जाती है। लिवर सिरोसिस मतलब एक एक तरीके से एक ऐसा डैमेज जिसमें लिवर के सेल्स अपने आप में ही डैमेज होने शुरू हो जाते हैं। किलर सेल्स होते हैं, वो किलर सेल्स अपने ही मतलब एक आ, उसी के ही जो नॉर्मल सेल है, नॉर्मल सेल को ख़त्म करना शुरू कर देता है और धीरे धीरे करके लिवर डैमेज होना शुरू हो जाता है। वो भी एक इंपॉर्टेंट कारण है। और स्ट्रेस की वजह से गॉल ब्लैडर में भी ये रिसर्च के बाद देखा गया है कि गॉल ब्लैडर में भी एक ऐसे चेंजेस होने शुरू हो जाते हैं, पैथोलॉजिकल चेंजेस, जिससे उसकी वॉल की चारों तरफ की लाइनिंग इरोड होनी शुरू हो जाती है और उसमें कहीं ना कहीं Cancer के सेल्स डेवलप होने शुरू हो जाते हैं।
तो Doctor साहब, मतलब स्ट्रेस जैसी छोटी सी चीज़, मतलब स्ट्रेस तो आजकल हर इंसान के अंदर पाया जाता है, छोटा बच्चा भी स्ट्रेस लेकर ही पैदा होता है, इतनी मामूली सी चीज़ Cancer का रूप ले सकती है।
बिल्कुल, स्ट्रेस में क्योंकि एक बॉडी की फिजिकल और मेंटल वेलबींग नहीं हो पाती, एक हार्मनी में नहीं हो पाता, तो किसी भी स्ट्रेस को, किसी भी बॉडी को अगर अंडर स्ट्रेस रखा जाए तो वो धीरे धीरे करके Cancer में तब्दील होना शुरू हो जाता है। Cancer कोई आज की बीमारी नहीं है, Cancer ढाई सौ साल पहले भी डायग्नोज हो चुकी थी, बट इस समय क्योंकि हमारे पास डायग्नोस्टिक पावर्स इतनी अच्छी आ गई हैं, डायग्नोस्टिक मशीनें बहुत अच्छी आ गई हैं, CT scan, MRI, PET CT, जो पूरे शरीर में ये बता सकती है कि Cancer कहाँ पर डेवलप हो चुका है या कहाँ पर डेवलप होने वाला है।
जो Gall Bladder Cancer है, मेरे ख्याल वो फिर जो ओबेस लोग हैं उनमें ज़्यादा पाया जाता है।
जी,
जैसा कि आपने कहा कि वो जो फैटी चीज़ों का इंटेक रहता है तो वो लोग को ज़्यादा इसमें खतरा रहता है।
बिल्कुल।
जैसे लोगों को किन किन सावधानियों को बरतना चाहिए, वो अगर चाहते हैं कि उन्हें Cancer ना हो या अगर हो चुका है तो किन किन सावधानियों को बरतना चाहिए?
देखिए, सबसे पहले Cancer हो जाने पर या Cancer से बचने के लिए, मैं पहले ही बचने के लिए बताना चाहूँगा, because prevention is always better than cure. इससे बचने के लिए ज़रूरी है कि पित्त की थैली में अगर पथरी हो जाए तो पथरी को लाइटली ना लें। पथरी को रिमूव कराने के लिए जो भी बेस्ट पॉसिबल ट्रीटमेंट अवेलेबल है उसको लें, या फिर Immunotherapy से भी पित्त की थैली से पथरी डिसॉल्व होती है। और धीरे धीरे करके जैसे हमें खान पान में, क्योंकि पित्त की थैली अगर हम कैबेज ज़्यादा लेते हैं, पत्तेदार सब्जियां ज़्यादा लेते हैं, टमाटर लेते हैं, कोई भी बीज वाली सब्जियां हमेशा थैलियों में पथरी बनाती है, पित्त की थैली में चाहे किडनी में। बैगन जिसमें बीज होता है साबुत, टमाटर जिसके अंदर बीज होते हैं, ये डाइजेस्ट नहीं हो पाते, ये एक्सक्रीट आउट नहीं हो पाते और धीरे धीरे करके ये वहाँ पर क्रिस्टल फॉर्मेशन कर देते हैं, जिसको हम स्टोन्स के फॉर्मेशन बोलते हैं। ऑक्सलेट क्रिस्टल्स भी होते हैं जिसमें ज़्यादा अगर कैल्शियम की मात्रा हो जो बढ़ती जाए और वहाँ पर अलग अलग तरीके से स्टोन्स बनाने शुरू कर देते हैं और वो स्टोन्स फिर एक्सक्रीट आउट नहीं हो पाते और वो फिर इतने ज़्यादा बड़े हुए हो जाते हैं कि वो उसको इरोड आउट करना शुरू कर देते हैं।
Doctor साहब ये बताइए कि जो Immunotherapy है उसमें जो मेडिसिन ली जाती है वो मेडिसिन एग्जैक्टली उसकी फॉर्मेशन क्या है, कैसे वो बनती है, क्या दवाई है, किस तरह आप देते हैं?
देखिए, Cancer Healer 169 मदर टिंचर्स का बंच है। ये होम्योपैथिक मदर टिंचर्स होते हैं। हर बीमारी के लिए, हर Cancer के लिए हमारे अलग अलग कॉम्बिनेशंस एंड परम्यूटेशंस लिए जाते हैं। कॉम्बिनेशंस कहीं ना कहीं कुछ हद तक कॉमन भी रहते हैं, जिसमें जो इम्यून सिस्टम में लड़ने में कारगर है, और कुछ सिम्टोमेटिक वेरी भी करते हैं। बट मोस्टली जितने भी मदर टिंचर्स हम लोग यूज़ करते हैं वो सब they are all safe and scientific and very effective for boosting up the immune system. Immunity ये काफ़ी हद तक बढ़ाते हैं। इसका नाम मेरे फादर साहब Doctor हरिकृष्णा जी ने Cancer Healer रखा है और ये Cancer से लड़ने में इतने ज़्यादा सक्सेसफुल हैं और इतने ज़्यादा क्षमता बढ़ाते हैं कि शारीरिक क्षमता को इतना ज़्यादा मजबूत कर देते हैं जिसमें नॉर्मल सेल Cancer सेल को ख़त्म करता है।
okay. तो इस Cancer Healer ये जो दवाई है, दर्शकों के मन में ये सवाल ज़रूर उठ रहा होगा कि ये जो दवाई है इसके अंदर किस किस तरह के ऐसे फॉर्मेशन, कौन कौन सी, I don't know if they you I I can call it जड़ी बूटी और व्हाट, क्या ऐसा डला हुआ है जिससे Cancer जैसी घातक बीमारी भी कंट्रोल हो जाती है?
देखिए, कुछ ऐसी जड़ी बूटियां नहीं डली हुई हैं। There are no hard metals, there are no steroids, there are no offensive medicines.
हम्म
ये pure and pure homeopathic mother tinctures हैं। It is a combination of mother tinctures. Her mother tincture homeopathic pharmacopoeia के uh, में अप्रूव्ड है ऑलरेडी, जिसके ऊपर ऑलरेडी हेल्दी ह्यूमन बींग्स के ऊपर रिसर्च हो चुकी है। It is just the combination जो मेरे फादर साहब ने ईजाद किया है, जिसमें कहीं ना कहीं कुछ कॉम्बिनेशंस लिए गए, मरीजों को दिया गया जो मरीज़ मरनासन पे थे, मौत के कगार पे थे या फिर एडवांस अर्ली स्टेजेस के Cancer में भी थे। जब उन्हें वो कॉम्बिनेशंस दिए गए तो उनका धीरे धीरे करके रिसर्च में ये देखा गया कि जो रिपोर्ट Cancer शो कर रही थी, भले ही वो 10 सेंटीमीटर का लीजन ना हो, लीजन क्यों ना हो, वो लीजन भी धीरे धीरे करके डिसॉल्व होना शुरू हुआ। कुछ Cancer ऐसे भी रहे, मैं ऐसा नहीं कहूँगा हर कोई आदमी 100% Cure नहीं दे सकता, वो भगवान नहीं हो सकता, Doctor Doctor ही है। एक सेइंग है, I treat God cures, it is just we treat.
हम्म
ऐसे केसेस में भी जब देखा गया कि रिसर्च में वो धीरे धीरे करके क्वालिटी ऑफ लाइफ मिली, जो पेशेंट Cure नहीं हुआ उसमें एटलीस्ट क्वालिटी ऑफ लाइफ मिली। जो पेशेंट को दो महीने जीना था वो दो महीने भले ही वो खिंच के चार महीने हुए, दो महीने ही बढ़ पाए, हालांकि that is a very good period for dying dying individual, but वो चार महीने भी जिया तो क्वालिटी ऑफ लाइफ से जिया, जो खुल के जिया, कोई परेशानी नहीं हुई, तकलीफ नहीं हुई।
जिंदगी को पूरा जी पाए, वो एक घबराहट में, दर्द, तकलीफ में नहीं जिए।
और कई बार तो ऐसा देखा गया कि कॉज ऑफ डेथ Cancer नहीं हुई और किसी और बीमारी से उसकी कॉज ऑफ डेथ हुई, चाहे हार्ट अटैक हो चाहे कोई और बीमारी हो, बट मोस्टली केसेस में क्वालिटी ऑफ लाइफ ज़रूर रही।
Doctor साहब हम बात कर रहे थे Gall Bladder Cancer और लिवर Cancer की, तो इसमें Immunotherapy ये इस इस प्रकार इस तरह के Cancer में Immunotherapy किस तरीके से काम करती है, अगर आप ये थोड़ा सा ब्रीफ करेंगे तो हमारे दर्शकों को they will be able to understand how exactly the process works.
देखिए, immunotherapy works for all types of cancer, चाहे वो आज तो हम गॉल ब्लैडर और लिवर Cancer को डिस्कस कर रहे हैं, बट अदरवाइज मैं हमेशा से बताता आया हूँ कि वो चाहे लिम्फोमास हो, मल्टीपल माइलोमास हो या फिर ऑस्टियोजेनिक सार्कोमा, हड्डियों का Cancer, सभी प्रकार के Cancer में कारगर है। Immunotherapy it is a mode of treatment. Immune system को बूस्टअप किया जाता है, शरीर की सक्षम शक्ति जो अंदरूनी शक्ति होती है उसको बढ़ाया जाता है, जिसमें नॉर्मल सेल एक्टिव किए जाते हैं ताकि नॉर्मल सेल Cancer सेल को खत्म करें।
Doctor साहब, जिन लोगों को ऑलरेडी Cancer है वो तो भय में रहते हैं, लेकिन जिन लोगों को Cancer नहीं भी है वो लोग भी टेंशन में आ जाते हैं। कहीं रिश्तेदार के यहाँ, कहीं पास पड़ोस में किसी को Cancer हो जाए तो उन्हें ऐसा लगता है कि कहीं हमें भी Cancer ना हो जाए, क्योंकि बेसिकली Cancer होने का कारण तो ऐसा लिखा नहीं गया है कि भाई ये करने से Cancer हो जाता है। कभी-कभी तो आपको पता नहीं चलता है आपको Cancer हो जाता है, तो आप एक भय में, एक टेंशन में जीते हो। तो ऐसे में भी क्या जो आपकी मेडिसिन है Cancer Healer वो ली जा सकती है जब आपको Cancer नहीं है, आपको सिर्फ Cancer होने का खतरा हर पल महसूस होता है?
बिल्कुल, देखिए खतरा के बारे में तो मैं नहीं कह सकता, क्योंकि कहते हैं कि शक और वहम का इलाज किसी के पास नहीं है। बट ऐसा वो मन में अगर आप खतरा बनाकर चलेंगे या वो सोच के चलेंगे, वो नेगेटिव थॉट्स लेकर चलेंगे, तो कहीं ना कहीं वो डिजीज़ या वो बीमारी आपको कहीं ना कहीं हिट बैक करती है। क्योंकि Cancer एक आजकल वाकई आप सही कह रहे हैं कि Cancer एक भयानक बीमारी का रूप ले चुकी है, Cancer एक महामारी की तरह हो, होने वाली है या हो चुकी है। लोग कहते हैं एड्स महामारी है, मैं कहता हूँ नहीं, एड्स से ज़्यादा Cancer के मरीज़ बहुत तेज़ी से फैल रहे हैं और बहुत जल्दी मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो Cancer से जिनको Cancer नहीं भी हुआ है वो Cancer Healer मेडिसिन ले भी सकते हैं और उससे बच भी सकते हैं। Cancer healer is a preventive as well as curative for cancer. अगर किसी को Cancer नहीं है तो वो एक Cancer Healer लेकर अपने इम्यून पावर को बढ़ाएं, अपने immune सिस्टम को बढ़ाएं और उसके बाद वो Cancer से काफ़ी हद तक अपने आप को बचा सकते हैं।
और भय मुक्त भी हो जाए।
बिल्कुल।
बहुत ही खूबसूरत बातचीत चल रही थी Doctor साहब आपके साथ, पर वक्त की नज़ाकत को समझते हुए यहीं विराम लेना होगा। मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगी कि आप यहाँ पर आए हमारे शो में, Cancer केयर में आपने अपना वक्त दिया, जानकारी दी, आपका तजुर्बा हमारे और हमारे दर्शकों के साथ शेयर किया। Thank you so much.
Welcome, thank you.
तो दोस्तों, आपने आज के एपिसोड में जाना कि किस तरह Gall Bladder Cancer और लीवर Cancer से भी लड़ा जा सकता है Immunotherapy के द्वारा। अगर आपके मन में कोई भी सवाल है, जिज्ञासा है जो आप जानना चाहते हैं, तो आप हमें इस पते पर संपर्क कर सकते हैं।
Dr. Krishna's Cancer Care Center, E23, Sector 27, Noida, UP. Phone number 0120 422 5505. Mobile number 0981 000 6264, 0931 260 3336, 0931 000 6264.
Five. Email info at Cancer Healer dot in. Website W W W dot world cancer care dot com.
दोस्तों, मैं तो आपको यही कहना चाहूँगी कि किसी भी Therapy, किसी भी इलाज को इस्तेमाल करने से पहले आप उस पर विश्वास करें, ये बहुत ज़रूरी है। इसलिए आप तसल्ली कीजिए, जांचिए, परखिए और उसके बाद उस पर विश्वास करके उसे अपने जीवन में अपनाइए। हो सकता है कि वो Therapy आपके जीवन में एक आशा की किरण बनकर आए। अगर आपको लगता है कि Immunotherapy आपकी मदद कर सकती है तो आप इसे एक मौका ज़रूर दीजिएगा। फिलहाल वक्त की नज़ाकत को समझते हुए हम आपसे विराम लेते हैं। अगले एपिसोड में वादा करते हैं मुलाकात जरूर करेंगे। आप अपना और आपके पूरे परिवार का ख्याल रखिएगा, क्योंकि हमारी कामना आपका आनंदमय जीवन। Take care.